नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास शो bollywood gupshup. Bollywood gupshup में आज क्या कुछ है खास, नजर डालेंगे। Bollywood actor Ali Fazal Amazon Prime Video की अपनी वेब सीरीज mirzapur के जरिए काफी चर्चा में है। इस सीरीज ने उन्हें इतना फेम दिलाया जितना शायद ही किसी फिल्म से उन्हें मिल पाता। mirzapur के दोनों ही सीजन सुपर हिट रहे थे और इन्हें फेम भी दमदार मिला था। और अब जल्द ही उनकी एक बार फिर से एक और वेब सीरीज रिलीज होने वाली है। नेटफ्लिक्स पर रिलीज होने वाली इस सीरीज का नाम एक्सरे बताया जा रहा है। सीरीज की शूटिंग औरंगाबाद में चल रही है और इसका निर्देशन दिग्गज फिल्म मेकर श्रीजीत मुखर्जी कर रहे हैं। लेकिन अब अली की इस सीरीज से जुड़ी एक तस्वीर सामने आई है जिसमें वो गले में ढीली टाई और कोट पहने नजर आ रहे हैं। अली फजल की ये तस्वीर देखकर माना जा रहा है कि सीरीज में उनका लुक मशहूर हॉलीवुड फिल्म जॉन विक के किरदार से प्रेरित होगा। इन दिनों Bollywood के किंग खान यानी कि शाहरुख अपनी नई फिल्म pathan को लेकर सुर्खियों में है। इस फिल्म की शूटिंग इन दिनों जोरों पर है और फिल्म की शूटिंग दुबई में चल रही है। लेकिन सबसे दिलचस्प बात तो ये है कि फिल्म pathan की शूटिंग दुनिया की सबसे बड़ी इमारत में शामिल बुर्ज खलीफा में की जाएगी। अभी तक भारत की कई फिल्मों में और गानों में शूटिंग में बुर्ज खलीफा नजर आ चुका है, लेकिन सभी की शूटिंग इस इमारत के सामने ही हुई है। किसी भी फिल्म की शूटिंग इस इमारत के अंदर नहीं हुई। ये पहली बार होगा कि किसी Bollywood फिल्म की शूटिंग बुर्ज खलीफा के अंदर की जाएगी। हैरान कर देने वाली बात तो ये है कि हॉलीवुड सिनेमा में भी केवल दो ही फिल्में ऐसी हैं जिसकी शूटिंग बुर्ज खलीफा के अंदर की गई है। ऐसे में जाहिर है कि pathan को लेकर दर्शकों और SHAHRUKH KHAN के फैंस को उत्सुकता होनी ही है। Anushka sharma और virat kohali इन दिनों खूब सुर्खियों में हैं। Anushka sharma और virat kohali की बेटी की एक झलक पाने के लिए फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। इसी बीच अब अनुष्का ने सोशल मीडिया पर अपनी बेटी की एक तस्वीर शेयर की है और कैप्शन में अपनी बेटी का नाम भी बताया है। विरुष्का ने अपनी बेटी का नाम vamika रखा है। बेटी का नाम सामने आते ही फैंस ने इसे ट्विटर पर ट्रेंड कर दिया है। बता दें, vamika मां दुर्गा का नाम है। Bollywood सेलिब्रिटीज के बच्चों के नाम को लेकर लोगों में एक अलग ही क्रेज रहता है। कई बार नाम ऐसे होते हैं जिनका मतलब जानने के लिए हर कोई उत्सुक रहता है, लेकिन कभी-कभी नामों पर गैर जरूरी चर्चा भी छिड़ जाती है। VICKY KAUSHAL और Manushi पहली बार एक दूसरे के साथ काम करने वाले हैं। दोनों की ये फिल्म पिछले साल अक्टूबर में फाइनल की गई थी। इसके लिए 18 नवंबर को विकी ने एक सोशल मीडिया पर पोस्ट भी शेयर किया था जिसमें उन्होंने लिखा था कि शुभारंभ। सूत्रों की माने तो फिल्म की शूटिंग के लिए करीब 90 से 110 लोगों की टीम महेश्वर जा रही है, जिसके लिए 30 होटलों की बुकिंग की गई है। बता दें, इसके लिए एक बायो बबल भी क्रिएट हो रहा है, जिनके लिए 30 होटलों की बुकिंग की गई है। बता दें, इसके लिए एक बायो बबल भी क्रिएट हो रहा है। इसके लिए टीम का हर सदस्य बाहरी लोगों के संपर्क से दूर रहेगा। फिल्म की शूटिंग के लिए विकी और Manushi 3 फरवरी को मुंबई से रवाना होंगे। ये शूटिंग करीब 15 से 20 दिनों तक चलेगी, जिसमें ओंकारेश्वर, महेश्वर में दोनों के रोमांटिक सीन को फिल्माया जाएगा। बता दें, इन सभी लोकेशनों का लैंडस्केप डायरेक्टर विजय कृष्ण आचार्य ने चुना है, इसीलिए इसी वजह से वहां पर शूटिंग की जाएगी। काफी वक्त पहले RAKHI SAWANT का ब्राइडल फोटोशूट सोशल मीडिया पर काफी वायरल हुआ था, जिसके बाद अंदाजा लगाया जा रहा था कि राखी ने शादी कर ली है। लोगों के पूछे जाने पर सवालों के बीच खुद राखी ने कंफर्म भी किया था कि उन्होंने शादी कर ली है, लेकिन अपने पति की कोई भी फोटो उन्होंने आज तक सोशल मीडिया पर शेयर नहीं की है। बिग बॉस के घर के अंदर भी rakhi ki shadi हमेशा चर्चा का कारण बनी रहती है। राखी को भी कई बार घर में अपनी शादी के बारे में बात करते हुए देखा गया है, लेकिन कोई सबूत नहीं होने की वजह से कोई भी ये मानने को तैयार नहीं है कि राखी ने शादी कर ली है। वहीं अब राखी के भाई ने rakhi ki shadi की सच्चाई सोशल मीडिया पर शेयर की है और उन्होंने बताया कि वो कोई नाटक नहीं कर रही और रितेश जीजा भी सच हैं और वो पोलैंड में रहते हैं। उन्होंने बताया कि किसी वजह से राखी को ये शादी जल्दबाजी में करनी पड़ी थी। उनकी शादी में उनके मामा मामी और पूरा परिवार भी शामिल हुआ था। एक्ट्रेस shamita shetty आज अपना बयालीसवां जन्मदिन मना रही हैं। उन्होंने साल 2000 में मोहब्बतें फिल्म से Bollywood में डेब्यू किया था। पिछले साल वेब शो ब्लैक विडो में उनकी परफॉर्मेंस को काफी सराहा भी गया था। उनका कहना है कि वो अपने करियर में काफी उतार चढ़ाव भी देख चुकी हैं। shamita shetty ने कहा कि उन्होंने Bollywood में 20 साल में तक काम किया है, जो एक बहुत बड़ी बात है। उन्होंने बताया कि उनके 40वें जन्मदिन पर बहन शिल्पा शेट्टी और राज कुंद्रा ने थाईलैंड में एक पार्टी ऑर्गेनाइज की थी। shamita shetty ने कहा कि वो पार्टी बेहद शानदार थी। shamita shetty शिल्पा शेट्टी की बहन है और उन्होंने भी Bollywood में करीब 2 दशक तक काम किया है। हालांकि वो शिल्पा शेट्टी जितनी सफल तो नहीं हो पाई। शमिता को इस बात की खुशी है कि उन्हें Bollywood में काम करने का अवसर तो मिला। इतना ही नहीं, उनकी कई फिल्मों को दर्शकों ने खूब पसंद किया है। इसमें 2005 में रिलीज हुई फिल्म जहर भी शामिल है। bollywood gupshup में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन और खबरों के लिए आप देखते रहिए Newz World India.